Aao sikhe आज के चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज का जो टॉपिक है सिर्फ एक चीज के ऊपर नहीं है। पहले तो मैं आपको ये बात बता दूं, देखिए पहला तो होगा हम री के ऊपर काफी सारी वर्ड मीनिंग सीखेंगे, वो भी बहुत आसान तरीके से, ठीक है। आपको मैं समझा देती हूँ ताकि आपको पता चल सके। दूसरा टॉपिक होगा सी के को क्या पढ़ते हैं और इसे किस तरीके से पढ़ना चाहिए, क्या क्या हम मिस्टेक करते हैं पढ़ने में, ये सब। तीसरा टॉपिक होगा आपका जी यू को क्या पढ़ते हैं और इसको पढ़ने का और भी कोई तरीका है। तो अगर आप चाहते हैं कि काफ़ी सारी चीज़ें आपको सीखने को मिले तो पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलने वाली है। तो अगर आप ये सोचें कि ये सब तो हमने पहले भी सीखा है या फिर हमें आता है, तो जी नहीं, आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा बहुत सारी चीज़ें अलग है। तो पूरी वीडियो देखिएगा तभी आपको समझ में आ पाएगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए, उसके बाद एक घंटी बनी हुई आएगी उस पर टच कर दीजिए ताकि आप हमारी और वीडियो देख सकें। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, इस वीडियो में आपको तीन चार टॉपिक पे मैं सिखाने वाली हूँ, तो आप पूरी वीडियो देखिएगा। तो सबसे पहले हम री वाला टॉपिक ही ले लेते हैं और इससे अच्छे से सीख लेते हैं। जी हाँ, अब री का मतलब आप समझ रहे होगे कि भाई इसमें क्या सीखना है। री मतलब फिर से या फिर दोबारा से, ये तो हमें पता है, इसमें सीखने वाली बात क्या है। आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, पर यहाँ पर मैं कुछ और सिखाने वाली हूँ। देखिए री का मतलब होता है फिर से या फिर दोबारा से, दोनों का मतलब एक ही है। ओके, तो यहाँ पर आपको ये सीखना है कि जहाँ भी आपका री लग जाएगा ना किसी भी वर्ड के शुरू में, तो वो वर्ड उसका मतलब आपको मैं समझाने वाली हूँ। तो पहले हम देख लेते हैं किस तरीके से मैं समझा रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए री लगा हुआ है, री वर्थ, तो वर्थ में होता है जन्म, और री का मतलब क्या बताया था आपको, दोबारा से। तो जहां भी शुरू में री लगा होगा वहां पर आपको समझ जाना है कि यहाँ पर किसी भी चीज के बारे में दोबारा से बात हो रही है, यानी कि उनने फिर से कोई वो काम किया है या फिर दोबारा से कुछ हुआ है। तो देखिए रीवर्थ यानी कि दोबारा से जन्म लेना, री बिल्ड, बिल्ड मीन्स होता है बनाना, और री मतलब दोबारा से, यानी कि कितना सिंपल हो गया वर्ड मीनिंग को समझना, दोबारा से कुछ भी बनाना। ओके, अब आपको समझ में आ गया, जहां भी शुरू में री लगा होगा वहां आपको समझ जाना है कि भाई इसका मतलब यही है कि दोबारा से कोई चीज करना, उसके पीछे वाले वर्ड को बस आपको समझना पड़ेगा। अब ये देख लीजिए, अब है रिकैप्चर। री मतलब दोबारा से, कैप्चर मतलब किसी चीज को पकड़ना या फिर कुछ भी कैप्चर करना। ओके, तो यानी कि दोबारा से पकड़ना।
ओके, तो यहाँ पर आप समझ गए। अब ये देख लीजिए, इसमें भी यही है। वर्ड मीनिंग भी साथ के साथ याद करते दीजिए क्योंकि काफी काम आने वाली है ये वर्ड मीनिंग आपकी। रिक्सिंडर यानी कि इसका मतलब होता है री माने दोबारा से, और इसका मतलब सिंडर मीन्स होता है विचार करना, यानी किसी चीज के बारे में दोबारा से विचार करना, यानी सोचना। ओके, री एंटर यानी कि दोबारा से एंटर करना, जैसे कहते हैं ना एंट्री कर रहे हैं उसको दोबारा से लिखना या दोबारा से कुछ भी करना, तो री एंटर यानी कि दोबारा से उसको एंटर करना, ठीक है, प्रवेश करना। ये शुद्ध हिंदी में मैंने लिख दिया, काफी लोगों को अच्छे से समझ में आ सके। रीफिल, फिल मीन्स होता है भरना, इतना तो आपको पता ही होगा, नहीं पता है तो सीख लीजिए। री मतलब दोबारा से, तो कितना आसान है। रीफिल, रीफिल मीन्स दोबारा से भरना। तो अब तो आप ऐसा नहीं बोलोगे ना कि मुझे नहीं पता इस वर्ड मीनिंग का मतलब। जी हाँ, तो आसानी से याद कीजिएगा ताकि आप आगे बढ़ सकें और अच्छे से सीख सकें। देखिए रिन्यू, देखिए न्यू का मतलब होता है कुछ नया। ओके, रीन्यू यानी री लग गया तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, दोबारा से नया करना। अब इसको आप समझ जाइए कि जहां भी री लगाए, कोई भी चीज हो, कहीं भी री लगाओ शुरू में, मतलब वही है। रीओपन, ओपन मीन्स क्या होता है, खोलना, और रीओपन हो गया तो क्या मतलब है, दोबारा से खोलना। तो कितना इजी हो गया है ना आपके लिए। बस आप इसे याद कीजिएगा। कोई भी प्रॉब्लम हो, किसी भी टॉपिक के आपको सीखना हो, मुझे बताइए, कमेंट कीजिए, मैं आपको हर टॉपिक पे वीडियो बनाने की कोशिश करूंगी। रीपे यानी कि वापस देना, किसी चीज को वापस देना, ठीक है ना। यहाँ पर आप समझ गए, पे मीन्स होता है चुकाना या फिर देना। ओके, रीपे यानी कि दोबारा से देना, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है, बहुत ही सिंपल है, आसान है बिल्कुल, आपको बस समझने वाली बात है। अगर इंग्लिश पढ़ने नहीं आती है तो आप मेरी और वीडियो देख सकते हैं और आप मुझसे बोलिए, मैं आपको वीडियो दे दूंगी ताकि आप अच्छे से देख सकें, ठीक है। रीप्रिंट यानी कि दोबारा पैसे देना, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप समझ रहे हैं किस तरीके से मैंने बताया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी इसी तरीके से है। री रीड, रीड मीन्स क्या होता है, पढ़ना। अब री लग गया तो मतलब दोबारा से पढ़ना। तो यही आपको सिंपल याद करना है। री का मतलब पता है तो पीछे वाले का मतलब पता चल ही जाएगा, और अगर आपको पीछे का भी मतलब नहीं पता है तो उसको याद कर लीजिए इस वीडियो के थ्रू, ताकि आपको आगे प्रॉब्लम ना हो। रीस्टार्ट, स्टार्ट मीन्स तो आपको पता ही होगा, यानी कि किसी चीज को शुरू करना, ठीक है। रीस्टार्ट मतलब, रीस्टार्ट मतलब दोबारा से शुरू करना। ओके, तो यहाँ पर भी आप समझ गए होंगे री किस तरीके से लिखना है। अब आप लिख भी आसानी से सकते हैं क्योंकि आपको पता है किसी भी चीज़ को दोबारा से आपको बोलना है तो री लगाना है, तो लिखने में भी बहुत इजी हो गया। रीथिंक यानी कि फिर से सोचना या फिर दोबारा से सोचना, तो कितना सिंपल है। इसकी स्पेलिंग भी साथ के साथ समझते जाइए। जो पीछे की है ना, री तो छोड़ ही दीजिए क्योंकि री तो आपको याद हो ही गया होगा। थिंक हो गया, जो और पीछे की वर्ड मीनिंग है उन्हें याद कर लीजिए ताकि आपको कुछ वर्ड मीनिंग भी याद रहे सिंपल सी। रीयूनाइट इसका मतलब होता है फिर से इकट्ठा करना, यानी किसी चीज को दोबारा से इकट्ठा करना, या फिर जैसे इकट्ठा करना का मतलब तो आप समझ ही गए होंगे। तो एक, यूनाइट मतलब होता है इकट्ठा करना और री का मतलब क्या है दोबारा से करना, ठीक है। ठीक है, रीयूज, यूज मीन्स क्या होता है इस्तेमाल करना, किसी चीज को भी हम इस्तेमाल करते हैं उसको यूज बोलते हैं। तो री लग गया है तो मतलब दोबारा से इस्तेमाल करना, तो बहुत ही आसान है ये भी, आप समझ गए होगे। अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे बताइए, जो भी प्रॉब्लम है मेरी वीडियो में मुझे ज़रूर बताइए ताकि मैं उसे सौ अच्छे से कर सकूं सही से और आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो सके, ठीक है। रीराइट, राइट मीन्स क्या होता है लिखना, ठीक है। रीराइट मतलब दोबारा से लिखना, फिर से लिखना, बात वही है। अभी तक हमने समझा, बहुत ही सिंपल टॉपिक था, समझ गए होंगे। अब है सी के को क्या पढ़ते हैं। देखिए काफी लोगों ने मुझे बोला कि मैम सी के को क्या पढ़ते हैं, हमें कंफ्यूजन हो जाती है क्योंकि के को का पढ़ते हैं, पर अगर सी के साथ में होगा तो उसको क्या पढ़ेंगे। अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, पर जिन लोगों को नहीं पता है ये मैंने उनके लिए मैंने एक टॉपिक छोटा सा डाल दिया। सी के को का पढ़ते हैं, जैसे कि आप देख भी रहे हैं। अब ये कुछ यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल है, pick, pickle, attack, clock, okay. और किस तरीके से पढ़ना, अगर आपको अभी इंग्लिश पढ़ना सीखना है, आपको नहीं सही से आए तो मुझे बता दीजिए, मैं दोबारा से शुरू करने वाली हूँ आपको इंग्लिश पढ़ाना चैप्टर बाय चैप्टर, यानी कि एक चैप्टर के थ्रू जितना चैप्टर होता है उतना मैं लिख के रखूंगी और एक एक स्पेलिंग आपको समझाऊंगी इसको किस तरीके से पढ़ते हैं, कौन से वर्ड साइलेंट होते हैं, कौन से नहीं होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस तरीके की टॉपिक की वीडियो बनाऊं तो आप मुझे बोल सकते हैं, तो मैं उस टॉपिक पे भी वीडियो बनाने की सोचूंगी और बनाने की पूरी कोशिश करूंगी। अब देखिए जी यू, यहाँ पर अब बात हो रही है जी यू को क्या पढ़ते हैं और उसको कब गा पढ़ते हैं। अब देखिए जी यू के बाद अगर कोई मात्रा आती है, अगर आपको ये नहीं पता है, वैसे तो इतना पता ही होगा कि मात्रा क्या होती है, आ से अनार से अंगा खाली तक, इतना तो आपको समझ ही आ रहा होगा। वो सब होती है मात्रा, यानी आ से ओ से औरत तक मात्रा होती है। और यहाँ पर देखिए जी यू के बाद अगर कोई भी मात्रा आती है, इंग्लिश में कैसे समझोगे, ए आई ओ यू, ये पांच वर्ड होते हैं। अगर ये मात्रा आती है तो वहां पर जी यू को गा पढ़ते हैं। अब कैसे समझोगे ये समझ लो। देखिए जी यू आ रहा है शुरू में, देखिए उसके बाद क्या आ रहा है ए, अब ए आ रहा है तो वो क्या है? वॉवल्स यानी कि मात्रा। यानी कि ए को आप किस तरीके से समझेंगे ये मात्रा है? इसको हिंदी में समझिए। ए को क्या बोलते हैं? आ। तो ये मात्रा हो गई। तो इस यहाँ पर इसे गा पढ़ा जा रहा है। ऐसी दूसरे वाले में देखिए केस में यहाँ पर भी जी यू के बाद क्या आ रहा है? ई आ रहा है। अब ई क्या है? ई को हम क्या बोलते हैं हिंदी में? ई। ठीक है, तो वो भी एक मात्रा है ना, आ से अनार में आता है ना, तो यहाँ पर भी क्या पढ़ेंगे? जी यू को गा पढ़ेंगे। अगर मात्रा नहीं आ रही है तो आपको गा नहीं पढ़ना है। ओके, जी यू यहाँ पर देखिए नीचे भी ई आ रहा है तो यहाँ पर भी हम गा पढ़ रहे हैं। ओके, तो ये समझ में आ गया होगा आपको किस तरीके से पढ़ना है। तो अच्छे से सारा दिख रहा है आपको, कुछ भी प्रॉब्लम हो, मेरी आवाज़ साफ ना आ रही हो तो मुझे बताइएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं कुछ और भी दिखा देती हूँ जो आपको अच्छे से समझ में आ सके। कि कुछ और भी मैंने वर्ड दे दिए ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए जी यू के बाद आई है, क्योंकि मैंने ए का बता दिया, ई का बता दिया, आई भी बता देती हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो। जी यू के बाद आई है तो यहाँ पर देखिए जी यू को गा पढ़ रहे हैं। गाइडेंस यानी कि मार्गदर्शन, जो हमारे को अच्छी सलाह देते हो, जो हमें सही रास्ता दिखाते हो, उन्हें बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप समझ गए हैं। अब मैं एक और टॉपिक दे देती हूँ ताकि आप अच्छे से, एक वर्ड और दे देती हूँ। देखिए यहाँ पर भी देखिए जी यू के बाद आई है। अब आई क्या है? मात्रा। अब हिंदी में देखिए आई को क्या बोलते हैं, उससे आपको समझ में आ जाएगा। नीचे भी देखिए गिल्ट में भी आप देख रहे हैं जी यू के बाद आई है तो जी यू को गा पढ़ रहे हैं और आई के बाद जो आई है उसकी हम मात्रा लगा रहे हैं। ये भी याद रखिएगा, यू को हम मात्रा नहीं पढ़ रहे हैं, यू को आपको यू नहीं पढ़ना है, सिर्फ जी यू को गा पढ़ना है। इसलिए मैं आपको बता रही हूँ, कभी पता चला आप जी को गा पढ़ रहे हैं और यू को ऊ की मात्रा या फिर यू की मात्रा कोई सी भी मात्रा लगा रहे हैं, ये सब नहीं करना है। जी यू को सिर्फ गा पढ़ना है, दोनों को जोड़ देना है और जो आई है उस पर उसको आप मात्रा के थ्रू इस्तेमाल कर सकते हैं और मात्रा लगा सकते हैं। गिल्टी में आप देख रहे हैं, यहाँ पर भी देखिए जी यू के बाद बाई है। अब आप कह रहे होंगे कि भाई बाई तो मात्रा नहीं है, फिर यहाँ पर क्यों आया है? देखिए वाई क्या होता है, वो भी एक वॉवल्स ही माना जाता है, जिसे हम सेमी वॉवल्स कहते हैं, क्योंकि वाई को हम ई भी पढ़ते हैं। कई जगह हम वाई को या पढ़ते हैं, पर वाई को या जब पढ़ा जाता है जब वो लास्ट में होता है, अगर पीछे है तो ई पढ़ा जाएगा। तो समझ गए होंगे, यहाँ पर भी हम।